हमारे YouTube चैनल में आप सभी का स्वागत है। Freedom from hospital doctor Darbesh की एक नायाब देन है, जिसके माध्यम से वो चाहते हैं कि लोगों को हॉस्पिटल जाने की जरूरत ना ही पड़े और वो घर पर ही उस बीमारी से निजात पा लें। अगर आप भी घर बैठे Dr darbesh के बताए नुस्खों से लाभ उठाना चाहते हैं, स्वस्थ और सेहतमंद रहना चाहते हैं, तो इस वीडियो को पूरा देखें। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और हाँ, हमारे वीडियो को सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं।
दोस्तों, मैं Dr darbesh आप सबका स्वागत करता हूं। उम्मीद करता हूं आप लोग सेहतमंद रहोगे और आगे जो मैं बताता हूं उसको अपने जीवन में अमल में लाओगे। एक्यूप्रेशर हो, योगा हो, नेचुरोपैथी हो या कोई भी आयुर्वेदिक होम ट्रीटमेंट हो जो हम घर में कर सकते हैं, दोस्तों जरूर करनी चाहिए। इससे हमारी लाइफ स्पैन भी बढ़ती है और जो समस्या हम फेस करते हैं जीवन में उससे दोस्तों निजात भी मिलती है। आज मैं दो चीज आप लोग को बताऊंगा। एक तो मैं जो Post Covid पेशेंट हैं उनके लिए मैं सांस की क्रिया बता रहा हूं, जो बेचारे परेशान हैं और जिनका लंग्स पूरा काम नहीं कर रहा है, कहीं 10% 20% कम काम कर रहा है, उनके लिए तो दोस्तों रामबाण उपाय है। पर्सनली मैं इस चीज को प्रैक्टिस करता हूं और आप लोग को भी बताता हूं, करोगे तो दोस्तों डेफिनेटली फायदा होगा। दूसरा, इससे आपके हार्ट मसल्स को ताकत मिलेगी, वो रिलैक्स्ड रहेगा और बेहतर काम कर पाएगा। आपके एट्री वगैरह अगर कहीं ब्लॉकेज हो रहा है उसमें भी दोस्तों कमी होगी। एचडीएल का लेवल दोस्तों आपका बेहतर होगा, एलडीएल का लेवल दोस्तों घटेगा अगर वो बढ़ा हुआ है। साथ में आपको एंजाइटी, Depression से दोस्तों मुक्ति मिलेगी। पहला है, कभी भी आपको रात में नींद खुल जाती है तब भी कर सकते हो, सुबह मॉर्निंग में वॉशरूम से भी आगे कर सकते हो, ऑफिस में बैठे हुए भी कर सकते हो अगर, अगर आपको कहीं मौका मिलता है, शाम को भी कर सकते हो। कोई टाइम फ्रेम नहीं है। Post Covid पेशेंट हो, बार बार आप सांस की क्रिया करें और थोड़ा सा जैसे गाइड करता हूं टेक्निकलिटी के साथ, ऐसा करिएगा। एक बार देखो, मैं करके दिखाता हूं। मेरे हाथ को देखो, थंब यहां पे मैंने ऐसे टच करके रखा हूं एक दूसरे के साथ और हाथ मेरा ऐसा है। जब मैंने सांस लिया तो मेरा दोनों थंब को मैंने टाइट किया, थोड़ा शोल्डर को ऊपर उठाया, फिर थंब ढीला किया और शोल्डर नीचे लाया, सांस लिया और सांस छोड़ा। देखो एक बार फिर, ऐसे करते जाओ कम से कम दोस्तों तीस बार के आसपास। दिखाने के लिए मैं तुमको ये थंब को अलग करके भी दिखा रहा हूँ कि आप छोड़ते समय इसको अलग कर लेना है, मगर आप ऐसे टच करके भी लूज कर सकते हो, एक एक सेकेंड ऐसे रुक भी सकते हो, फिर छोड़ सकते हो। ऐसे तीस बार तक आप कर लो। और बीच बीच में चाहो तो कुंभक पोजीशन में आप रह भी सकते हो, जैसा थोड़ा सांस खींच के। यानी बीच बीच में आप दस सेकंड पंद्रह सेकंड रोक के कुंभक पोजीशन में भी जा सकते हो, जिससे आपकी लंग्स की कैपेसिटी दोस्तों बढ़ेगी, लचीलापन उसकी बढ़ेगी, फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ेगी उसकी मांसपेशी, तो ये भी एक फ़ायदा होगा। दूसरा और एक तरीके से भी आप ब्रीदिंग कर सकते हो, जैसे कि यानी मैं एक्सपेंड कर रहा हूँ चेस्ट को, देखो यानी बीच बीच में से रोक भी सकते हो दोस्तों। इसके साथ साथ आपको और एक थर्ड टेक्निक आपको सिखा रहा हूँ, Post Covid पेशेंट के लिए खास करके एक्सरसाइज बता रहा हूँ, मगर कॉमनली सारे लोग कर सकते हैं, मगर जो आस्थमेटिक लोग हो, ब्रोंकाइटिस से पीड़ित हो, वो तो इसको बढ़िया से करना चाहिए, हर रोज़ करनी चाहिए, बार बार करनी चाहिए और कोई लिमिटेशंस नहीं है, ताउम्र दोस्तों करनी है। यानी सांस लेते हुए मैं हाथ ऊपर उठा रहा हूँ, दोनों हाथ मिला के ऐसे जा रहा है, सांस छोड़ते हुए ऐसे रिटर्न आ रहा हूँ। इसको भी आप ट्वेंटी टू थर्टी टाइम्स कर सकते हो। एक हो गया। चौथा एक बताता हूँ, टोटल पांच बताता हूँ। फोर्थ अभी आप देखो, थंब का दबाव ऐसा ही है।
मैं भी कैमरे की तरफ देख के कर रहा हूँ, आप चाहो तो थोड़ा ऐसे मुड़ भी सकते हो, अगर आपके पास स्पेस है, दोनों साइड में थोड़ा मुड़ भी सकते हो। ये हो गया आपका चौथा मेथड दोस्तों। और आखिरी मेथड बताऊंगा वो इस तरीके से, बहुत सारे वीडियो में बताया हूँ। हाथ की मुट्ठी बंद करते हुए सांस लेना और फिर बाहर निकालना। जब हम हाथ की मुट्ठी दोस्तों बंद करते हैं, जहाँ पे हमारी इंडेक्स फिंगर टच होती है एक्यूप्रेशर के हिसाब से, वो हमारा एड्रेनल ग्लैंड होता है, पॉइंट नंबर 28। जिनके पास मेरी किताब है my health in my hand, उनको पता है कौन सा पॉइंट कहाँ पे है। जिनके पास ये किताब नहीं है, बार बार आप लोग को रिक्वेस्ट करता हूँ, एडवाइस भी करता हूँ, किताब रखो ला के online अमेज़न से मंगा के, जिससे कि आप समझ पाओ पढ़ के। और इस तरीके से वीडियो जब बनाता हूँ तो आप किताब को आज रेफरल इस्तेमाल करो। मिड फिंगर जो है वो जहाँ टच होता है दोस्तों, किडनी का पॉइंट होता है। रिंग फिंगर दोस्तों जहाँ टच होती है, ये हमारा डायबिटीज़ यानी पेनक्रियाज का पॉइंट होता है। राइट साइड का जो लिटिल फिंगर है ये हमारा लीवर को टच करता है। लेफ्ट साइड दोस्तों हार्ट को टच करता है। आज ये होल हमने थंब को जो ऊपर रखते हैं उससे सारे उंगलियों पे दबाव बनता है और ब्रीदिंग जो करते हैं उसका तो फ़ायदा है ही है। प्राणवायु को अंदर लेना और उसका इस्तेमाल करना, अपने आप को ऑक्सीजनेट करना, मेन मकसद यही है। जो इंसान अपने आप को ऑक्सीजनेट करता रहेगा उसको कोई समस्या दोस्तों नहीं होगा, और समस्या हो भी जाता है वो उससे निकल आएगा। इतनी जीवन शक्ति होती है। और ख़ास करके कोविड जैसे चीज़ 100 साल में जैसे हमने उसको आज हम फेस किए हैं, और भगवान करे इससे हमको निजात मिले सबको। तो आगे देखो कैसे कर रहा हूँ, हाथ की मुट्ठी में बंद कर रहा हूँ, सांस ले रहा हूँ और शोल्डर मेरा ऊपर उठ रहा है। जिनको Depression, चिड़चिड़ापन, एंग्जाइटी ये सब होता रहता है, वो सुबह शाम अगर आदत करके सौ सौ बार कर लोगे या पचास पचास बार कर लोगे तो वो सब चीज़ें दोस्तों ठीक हो जाएगी। खास करके सुबह अगर आदत करके जाते हो तो आप अगर बिजनेस में जाते हो या जॉब करने जाते हो या कहीं पे भी जाते हो अपने काम काज में, वहाँ पे आप कभी भी स्ट्रेस में नहीं आओगे, कितना भी बुरी हालत हो, कितना भी नेगेटिव एनवायरनमेंट बन जाए। और दिन भर समय बिता के अगर पचास सौ बार ब्रीदिंग करके ऑफिस से निकलते या घर पहुंच के करते हो, जो ऑफिस में या कामकाज के जगह पे जो टेंशन हुआ होगा वो घर पे आके फिर ख़त्म हो जाती है, तो फिर घर गृहस्थी डिस्टर्ब नहीं होता दोस्तों। और शरीर को तो जो फ़ायदा पहुंचना है वो तो पहुंचेगा, आपका वाइटल ऑर्गन्स में लाभ होना ही है, पूरे शरीर के हर जॉइंट में आपका नई जीवन चालू हो जाएगा। तो इसका दोस्तों बहुत फ़ायदा है। तो देखो मैं करता हूँ और एक बारी देखो, यहाँ जो मेरे पास मरीज आते हैं, अलग-अलग मरीज, उनको मैं ट्रेनिंग देने पे ज़्यादा बिलीव करता हूँ। कुछ दिन मेरे पास रहो, अपना जो प्रॉब्लम है उसका ट्रीटमेंट तो होगा, साथ में एक्यूप्रेशर की ट्रेनिंग, आपका एक्सरसाइज, ब्रीदिंग ट्रेनिंग, ये सब आप सीखोगे। आपका वीडियो वगैरह बना के मैं जो आपके साथ देता हूँ और उसका अगर इम्प्लीमेंट करते हो तो दोस्तों उसका लाभ होना ही है। और सबको हो रहा है, आपको भी होगा। बहुत ज़्यादा जो लोग पीड़ित हो वही लोग आओ अपॉइंटमेंट लेके, अदरवाइज ये सब देख के घर में किताब मंगा के online अमेज़न से आप अपनी प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हो। और ये सब करके आप लास्ट में ओम का उच्चारण कर सकते हो। करके एक बारी दिखा देता हूँ। एक कोई भी मुद्रा ऐसे बना लें। ओ ओम नमः। इस तरीके से बीस तीस बार आप ओम का उच्चारण करके क्लोज कर सकते हो। जो मुस्लिम भाई लोग हैं वो लोग कैसे करोगे? कई बार तो हमने जैसे सिखाते हैं अपनी क्षमता बढ़ाने के लिए, ताकत बढ़ाने के लिए, अल्लाहू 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 अल्लाहू, यानी पेट अंदर बाहर हो रहा है, मैं अल्लाहू अल्लाहू कर रहा हूँ। और जैसे ओशो ने अपने इसमें बहुत इसको यूज किए हैं हु शब्द का, who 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 who, who शब्द तो हिंदू मुस्लिम क्रिश्चियन कोई भी यूज कर ले हैं, तो हु शब्द का इस्तेमाल करके भी सुबह सुबह पेट अंदर बाहर होता रहेगा और हु हु चलता रहेगा। कैसे?
हो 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 हो, इस तरीके से अगर करोगे पेट अंदर बाहर होगा और इससे लंग्स का दोस्तों भी क्षमता बढ़ता है, पेट भी अंदर बाहर होने से पेट का भी जो विकृति है वो भी दोस्तों ठीक हो जाता है। और भगवान का नाम लेना तो सबसे बढ़िया है। ओम का उच्चारण करो, हरि ओम करो, अल्लाह अकबर करो, अल्लाह हू करो, या सिर्फ खाली हू का भी प्रयोग करो दोस्तों, लाभ होना तय है। करेंगे तो हमें मिलेगा। और नेगेटिव चीज़ों से हमको दूर रहनी है और ये सब चीज़ें हमें हेल्प करता है, नेगेटिविटी से बचाता है, फालतू चिंता से बचाता है, Depression एंग्जाइटी से बचाता है। पेन फ्री भी दोस्तों इंसान होने में ये बड़ा महत्व रखता है। और जैसे मैंने पहले शुरू में कहा कि Post Covid जो लोग हैं उनका ज़िंदगी डेफिनेटली संघर्ष भरा है और बहुत ज़्यादा दबावपूर्ण है, तो ये दबाव कम करेगा और आपको नई ज़िंदगी देगा। मैं आपके साथ हूँ और साथ ही रहूँगा जब तक मेरे जान में जान है। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।
दोस्तों, आप सभी के लिए खुशखबरी है, ना ही आपको अस्पताल जाना पड़ेगा, ना ही सर्जरी के लिए जाना पड़ेगा। अपने घर बैठकर आप बड़े से बड़े बीमारियों का इलाज एक्यूप्रेशर, होम आयुर्वेदा एवं एक्सरसाइज से आप कर सकेंगे। Dr darbesh जी ने दो साल की कड़ी मेहनत के बाद इक्यावन बीमारियों के साथ 26 घंटे की होम ट्रीटमेंट एवं ट्रेनिंग आठ DVDs एवं चौसठ जीबी का पेनड्राइव के माध्यम से online Amazon पर उपलब्ध है। My health in my hand English एवं हिंदी किताब इक्यावन तथा 101 बीमारियों के इलाज के साथ online Amazon पर उपलब्ध है। दोस्तों, अब आप बिना दवाई के, बिना अस्पताल जाए घर बैठे अपना इलाज खुद करिए। डायरेक्टली किताब, DVDs तथा पेन ड्राइव पाने के लिए व्हाट्सएप करें इस नंबर पे double eight two double six seven six three zero three. धन्यवाद।